वर्ष में इस तरह का सत्संग तो एक ही बार होता है यहाँ, तो आसपास के लोगों के लिए एक बहुत सुंदर अवसर है, पूरा लाभ लें। और इसी प्रकार के सत्संग से लाभ लेने के लिए लोग दूर की यात्रा करते हैं। आप सब जानते हैं, दूर जहाँ संतजन निवास करते हैं वहाँ, चाहे वह pryagraj हो, अयोध्या हो, हरिद्वार हो, या जहाँ जहाँ संतों की जमघट है, जहाँ इस प्रकार के आयोजन होते हैं, जीवन कल्याणकारी बातों का विस्तार से वर्णन होता है, वहाँ लोग दूर दूर से जाते हैं और बहुत सारी चीज़ों को सीखने के लिए, जीवन में कुछ स्किल डेवलप करने के लिए तो पैसा दे करके भी लोग जाते हैं। सत्संग का आयोजन तो फ्री होता है, शायद इसलिए इसका महत्व जितना दिया जाना चाहिए उतना नहीं दे मिलता है। KABIR साहब जी ने कहा है ना, बिना दाम काम न आवे, बिना दाम के काम नहीं आता है। दाम चुकाओ तो ही महत्व का होता है। कीमत दे करके किसी चीज को हम लें। यहाँ यदि कोई टिकट लग के, टिकट कटा के आना होता, भाई जो भी सत्संग में आएगा उनको पचास रुपये देने हैं, और पचास रुपया कटा के पैसा दे करके आते तो भाई पूरा पैसा वसूलना है, पूरा देर तक रुकना है। जैसे कोई सिनेमा देखने जाए तो बीच में कहाँ छोड़ के जाते हैं, कोई नाटक देखना जा, देखने जाता है तो वो छोड़ के नहीं जाता है कि अब भाई पैसा दिए हैं कैसे बीच में चले जाएं। आप बस में बैठो और टिकट कटाओ और आधे रास्ते में जाके उतर जाओ, ऐसा तो नहीं होगा ना। पैसा दिए हैं ऐसे कैसे छोड़ देंगे? कोई कहेगा उतर जाओ, कैसे उतर जाएंगे, पैसा दिए हैं। तो पैसा दे करके उसका महत्व तो होता है, लेकिन सत्संग तो फ्री में, वो इसलिए है कि आदमी बड़ी सरलता से जीवन को समझे।
बच्चे विद्यालय और महाविद्यालय में पढ़ते हैं तो वहाँ भी फीस देते हैं, तब वो बातें पढ़ाई जाती है। यहाँ पर जो फीस है वह क्या है? बड़े धैर्यपूर्वक विनम्रता और शालीनता से जो कुछ कहा जाए उसे श्रवण किया जाए और जो कुछ सुना जाए उसे जीवन में धारण करने का अभ्यास किया जाए, क्योंकि जानना और न करना न जानने के बराबर है। जानना और न करना, जाने कि यह करना है यह नहीं करना है, लेकिन जो जाना गया है उसको किया नहीं जा रहा है, तो क्या कहा है? वो न जानने के बराबर है। जैसे कई बार ये उदाहरण दिया जाता है कि एक आदमी है, पुस्तक पढ़ना नहीं जानता, और एक दूसरा आदमी है जो पुस्तक पढ़ना जानता तो है लेकिन पढ़ता नहीं है, तो दोनों में तो अंतर नहीं है। फिर पढ़ना जाने लेकिन पढ़े तब वो महत्व का है, तब अंतर है। और जो पढ़ना नहीं जानता वो तो पढ़ना नहीं जानता इसलिए नहीं पढ़ता, लेकिन जो पढ़ना जानता है वह भी नहीं पढ़ता, तो उनका भी स्तर कहाँ का है? न पढ़ना, न पढ़ने वाले समान। ऐसे ही एक आदमी है जो सत्संग जाता ही नहीं है, सत्संग में कभी वो साधु संगत और सत्संग के संपर्क में आया ही नहीं, इसलिए उसे जीवन कल्याणकारी बातें, साधना की बातें, भक्ति ज्ञान वैराग्य की बातें और व्यवहार की पवित्रता के बातें वो नहीं जानता है, सुना ही नहीं है, ना इस प्रकार की पुस्तकों को पढ़ा है, अर्थात उन्हें इस संबंध में कोई नॉलेज नहीं है, ज्ञान नहीं है। तो फिर जो आसपास के लोगों से सुना, आसपास के लोगों को देखा करते हुए, चाहे घर वालों को हो, चाहे पड़ोसियों को हो, चाहे परिवार और रिश्तेदारों को हो, देखा कि ऐसे हो, ऐसा करता है कोई आदमी तो वैसा करना चाहिए, कोई गाली देता है तो गाली दे देना चाहिए, कोई अपमान करता है तो अपमान कर देना चाहिए। रास्ता में चल रहे हों और किसी के सुंदर कोई फल है किसी की बाड़ी में तो फल तोड़ दो, क्योंकि औरों को भी तोड़ते देखे हैं। तो वो दूसरों को देखते जाते हैं, बस वैसे ही व्यवहार अपने में लाते जाते हैं। अब उनके जीवन में समझ नहीं आता है कि ये गलत है कि सही है, नहीं पता चलता है। अच्छा, पकड़े गए, पीटे गए, अपमानित हुए, अरे ये तो होते रहता है ना, इसमें कौन बड़ी बात है।
लेकिन जब कोई सत्संग में आता है तो उन्हें समझ में बात आती है, नहीं ये जीवन जीने का तरीका नहीं है, और है तरीका अलग है। इसको ये ऐसा नहीं किया जाता है, ऐसा नहीं बोला जाता है। ये सारी चीजें जब वह सत्संग में सीखता है तो सीख तो लिया, लेकिन वैसे ही है जैसे नहीं सीखे के समान। लेकिन जब सीखा गया, उसके लिए अभ्यास किया जाएगा, प्रयास किया जाएगा, तो जीवन में बदलाव दिखेगा। यहाँ आकर के सुने कि साहेब कहते हैं, सदगुरु KABIR कहते हैं कि अच्छा कहते क्या, यही थोड़ी सुनते हैं, जगह जगह वो पंक्ति लिखी हुई आप पढ़ते भी हैं, शायद स्कूल की पुस्तक में भी पढ़े होंगे। बहुत सरल सी बात, ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा खोए, औरन को शीतल करे आप ही शीतल होए। बस इतनी सी बात है। अब, अब ये पंक्ति तो है, अब इसको क्या करना है, अब यह मेरे जीवन का हिस्सा हो जाए। क्या कह रहे हैं साहब? ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा, मन में अहम भाव रख करके न बोलो। यदि वैसा रखोगे तो फिर वो शब्द जब अहंकार में लिपटा हुआ शब्द निकलेगा तो सामने वाले को तकलीफ होगी, आपको भी सुकून नहीं मिलेगा। तो साहब कहते हैं कि तो बोलना कैसे है ये भी बता देते हैं, ये न बोलो मतलब यह न करो। अच्छा तो करो क्या, वो भी बताते हैं। साहब कहते हैं कि औरन को शीतल करे, दूसरों को शीतलता पहुंचाए। ऐसा ना हो कि आप बोलें और आग लग जाए। यहां कहते भी नहीं है, उनकी बातें सुन के बस मुझे आग लग गई। होता है ना, कभी-कभी कहते हैं, ऐसा बोलते हैं कि बस आग लग जाती है। तो आग लगने का मतलब वही है, अंदर में बिल्कुल उद्विग्न हो जाना, परेशान हो जाना। मतलब इस ढंग से बातें कह दें जिससे आदमी सामने वाला परेशान हो जाए। अच्छा, इस भाव से ही कहा गया है, साहब वही कहते हैं ना, इस भाव से ही कहा गया है कि सामने वाले को तकलीफ मिले, उनको दुख हो, आहत हो, ये सोचकर ही कहा गया है। तो क्या होगा, अब कोई सामने वाला बहुत ही परिपक्व और साधना परायण हो तो उनके शब्दों का प्रभाव नहीं पड़ेगा, ये हो सकता है।
लेकिन कोई आदमी लगातार किसी को ऐसे शब्दों का बौछार करता रहे तो एक साधक और साधना परायण भी आ, उसको पसंद नहीं आएगा, वो अच्छा नहीं लगेगा और यह चाहेगा कि ऐसे लोगों से दूर रहो, ऐसे लोगों से दूर रहो, क्योंकि इनके मुंह में तो जहर है, ठीक नहीं है। और लगातार कोई चाहेगा कि हमारे ऊपर जहर उगले, कोई ज़रूरत नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं है। क्योंकि मान लो हो सकता है उससे उनका फर्क न पड़े, ये हो सकता है, लेकिन वह जो उसको सहने में, या कहना चाहिए कि उस जब तक वो सुनता है तब तक के वह कम से कम अपना काम तो नहीं कर पाएगा, विकास का काम तो नहीं कर पाएगा, आध्यात्मिक विकास तो काम तो नहीं कर पाएगा। इसलिए हम यदि ये मान करके चलें कि नहीं भाई मुझे तो ऐसा नहीं बोलना है। अच्छा क्यों नहीं बोलना है? इसलिए नहीं बोलना है कि जब कोई दूसरा ऐसा बोलता है तो मुझे तकलीफ होती है, ये मुझे अनुभव है। जब मुझे ये पता है कि दूसरों के इस प्रकार के गलत शब्द बोलने से तकलीफ होती है, इसका मतलब है सामने वाले को भी तकलीफ होती है। साहब ने कहा ना, जैसा बन है आपना वैसा बन है और मन के विषय में कहा उन्होंने कि जैसा मेरा मन का जंगल है वैसे दूसरों का भी है। अर्थात मैं आदमी यदि कोई ठीक से निरीक्षण करे तो अपने जीवन को पढ़ने लग गया ना तो दूसरों के भी जीवन को पढ़ने लग जाता है। अपने मन के बारे में जानने लगा तो लगभग उसी आसपास में वो दूसरों को भी जानने लग जाता है कि भाई मनुष्य की ये ढंग है, मनुष्य में इस प्रकार के विचार आते हैं, ऐसी परिस्थिति में ऐसे विचार चलते हैं। ये एक स्वाभाविक सा मन का नियम है। तो समझ लेगा कि इसका मतलब औरों के मन में भी ऐसा चलता होगा, ऐसा चलता होगा। तो अपने में जब घटे तो ये समझो दूसरों में भी। जब हमसे गलती हो जाती है, हमसे गलती हो जाती है, तब हम क्या कहते हैं, मेरी गलती को लोग क्षमा कर दें। अच्छा, तो दूसरे के मन भी यही चलता है। दूसरे के मन में क्या चलता है, जब गलती हो जाती है तो क्या समझता है, मेरी गलती क्षमा कर दी जाए, मेरी गलती क्षमा कर दी जाए। जब ये गलती हो गई तब ये मैं समझ लूं कि दूसरे आदमी से भी गलती हो सकती, हो जाती है। तब क्या करना, प्रहार नहीं करना है, प्रहार नहीं करना है। क्या देखना है कि भाई आदमी है, इतना परिपक्व नहीं है और गलतियां होती रहती हैं, इसलिए उन्हें क्षमा कर दें।
संभव है यदि आप में और अधिक परिपक्वता है तो आप उन्हें एक सही रास्ता बता सकते हैं, वो भी सरलता से। देखिए, कभी-कभी किसी को हिदायत देते हैं उसमें भी बड़ा अंतर है। हिदायत इस भाव से देते हैं कई बार कि उसको वो अपमानित महसूस करे, मतलब सबके बीच उन्हें जलील करना चाहेंगे, उनके दोषों को का वर्णन करना चाहेंगे, मतलब उन्हें अपमानित करें, इसलिए ये कह रहे हैं। तो सामने वाला भी फिर उसके मन में भी अकड़ भाव जग जाता है, क्योंकि ये अकड़ का ही तो लक्षण है कि आप उनके इस प्रकार से अपमानित करने की चेष्टा कर रहे हैं, कष्ट देने के। लेकिन जब आपके मन में हित का भाव होता है और उन्हें सुधार का भाव, उनके प्रति सुधारात्मक भाव हुआ कि नहीं इनका भला हो, तो उसके बाद देखिए पहले क्या हुआ, भीतर में क्या विचार आया, इनका भला हो, कुछ ऐसी बात इन्हें बता दी जाए और ये सुधर जाए, इनका भला हो। अब इस भलाई के भाव से जब बोलेंगे तो आदमी निश्चित रूप से ग्रहणशील हो जाएगा। क्योंकि मैंने कहा ना, हम जो शब्द निकालते हैं तो निरंतर शब्द नहीं निकलता है, वो शब्दों के ऊपर में जैसे कोई कड़वी गोली होती है तो कड़वी गोली के ऊपर में शुगर कोटेड होता है, है ना, शुगर कोटेड होता है। ऐसे ही शब्दों के ऊपर में लेयर चढ़ता है, लेमिनेशन, जैसे आप पुस्तक के कवर में लेमिनेशन चढ़ाया जाता है। आजकल तो आप सभी जानते हैं कोई आईडी होती है ना, आईडी में भाई इसको लेमिनेट कर दो, एक मतलब ऊपर से प्लास्टिक कोटेड कर दो प्लास्टिक से, ताकि ये पानी वगैरह भीगे ना, जल्दी खराब ना हो। ऐसे ही अंदर की भावनाएं हमारे शब्दों पर लेयर चढ़ा देते हैं। अच्छा भाव है तो शब्दों में अच्छा लेयर चढ़ गया, मतलब एक सुंदर और सकारात्मक हितैषी भाव वाला। लेकिन उसी अंदर का भाव में प्रदूषण है, दूषित है, अंदर में कालुष्यता है, मतलब अपमानित करने का भाव है, तो वो शब्द निकलेगा ना तो उस शब्द में वो ऐसा लिपटा हुआ रहेगा। मतलब लिपटा हुआ भी कहना सही नहीं है, वो समाये हुआ, जैसे आ, रसगुल्ला होता है ना, रसगुल्ला, रसगुल्ला में जैसे चीनी या जलेबी में जैसे चीनी समा गए है बिल्कुल, वो तो प्रोत है। ऐसे ही उस शब्द में वो भाव बिल्कुल अंतरंग पिरोया होता है। और हम सभी जब शब्द किसी के अंदर से आता है ना, तो भीतर वाला ये समझ लेता है कि ये किस ढंग से कह रहा है, किस ढंग से। तो कोई हितैषी भाव से कोई कह रहा होता है तो आदमी विनम्र होता है और सुधार के लिए भी सोचता है, बहुत सही है, कितने हमारे हित के लिए उनकी बातें हो रही है, ये होता है। तो कहने का मतलब यह हुआ, अपने जीवन के क्रियाकलापों को जान करके, अपने अंतर को जान करके दूसरे के भी अंतस को देखो, से शत प्रतिशत तो समझना मुश्किल है। और कई लोग तो जब छिपाने लगते हैं तो और कठिन हो जाता है। और कहते हैं ना कि सच्चे लोगों को समझना सरल है, लेकिन जो आ, कुटिल है, कुटिल थोड़ा कठोर शब्द हो गया, लेकिन जो सच्चे नहीं हैं ऐसे लोगों को जिनका चौड़ा टेढ़ा मेढ़ा है व्यवहार, ऐसे लोगों को समझना बहुत कठिन, क्योंकि वो अपने को भीतर से बदलने में बड़े वो माहिर हो जाते हैं। यद्यपि ये बहुत लंबा समय नहीं चलता, ये भी सच है, क्योंकि कोई भी मुखौटा कब तक चलेगा, कब तक के मुखौटा लगाए रहोगे? अंत में जहां लंबा संबंध होता है वहां तो खुल जाता है। गुरुदेव जी ने लिखा है बीजक व्याख्या में कि सोना के कसे और मनुष्य के बसे परखा जाता है। कहते थे सोना के कसे और मनुष्य के बसे। सोना को कैसे जानोगे कि खरा है कि खोटा है? खरा खोटा पता चलता है कसौटी में कसने से। अच्छा, मनुष्य के बारे में कैसे जानोगे? बसो, साथ रहो, क्योंकि कोई कुछ समय के लिए मिला, जैसे आप हम सभी यात्रा में मिलते हैं, ट्रेन की यात्रा, बस की यात्रा, तो कुछ देर के लिए मिले तो अच्छा ही व्यवहार करता है आदमी। ऐसा नहीं है कि शुरू से ही अपना, कुछ लोग तो होते हैं थोड़ा सा बहुत जल्दी अपना जो गलत व्यवहार को प्रकट करने लग जाते हैं, लेकिन फिर भी शालीनता बरती जाती है। थोड़ी देर का संबंध है, काहे को उलझना, और बट सरलता से बातचीत कर लो, आगे निपट लो। थोड़ी बहुत उनकी असावधानी हो भी गई, अच्छा चलो ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ये हम कर लेते हैं। लेकिन जब उनके साथ लंबा समय रहना हो तब, तब कठिन है फिर। तब ये फिर आप जो वहां पर सहनशील बन रहे हैं, विनम्र और शालीनता का व्यवहार कर रहे हैं, तो फिर ये लंबे समय के बाद में क्या कर पाते हैं? यदि कर पाते हैं तो ही आपकी असली परीक्षा वहीं पर आप समझें कि असली रूप प्रकट हुआ। यही कहते जब लंबे समय तक किसी के साथ रहो तो पता चलता है कि आदमी खरा है कि खोटा है। साहब जी पधार रहे हैं, बोलिए सदगुरु देव की जय।
साहिब सुबह तो कहा था आगे बढ़ के बैठो कह के, अब तो कहूँगा पीछे जाओ और पीछे जाओ, वहाँ तक जाओ जहाँ तक दीवार है। <laughs> बैठना ही तो है, चाहे वहाँ बैठो तो भी उतना, यहाँ बैठो तो भी उतना। आप कहेंगे तो फिर क्यों आगे बढ़वा रहे हैं, वो बता दिया था क्यों आगे बढ़ा रहे हैं। <laughs> बैठ जाओ। बहरहाल जिनको अपना स्थान परिवर्तन का मन न हो तो बैठ जाएं, बैठ जाओ। हाँ, घर जाने का भी समय हो गया है। हाँ, आगे बार एक समय हो गए तो चला गए। <laughs> अभी तो टाइम है बहुत अकन ले। ठीक है, भजन वगैरह होगा तो गाएं, ये तो बातें हो गई पूरी। हाँ हाँ,
प्रेम से बोलिए सदगुरु KABIR साहेब की जय। परम पूज्य गुरुदेव जी को सुनने से पहले एक भजन सुनते हैं। ठीक।